आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ chicken kabab की रेसिपी। ये एक कबाब से आप chicken burger भी बना सकते हैं और कबाब भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। रमज़ान आने वाला है तो मैंने सोचा चलो आज आप लोगों के साथ कुछ अच्छा सा और क्विक सा रेसिपी शेयर करूँ। तो आज मैंने बनाया है chicken kabab बहुत ही आसानी से। अस्सलामुअलैकुम, welcome to Kahkashan Khana Khazana. I hope आप सब ठीक होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। सबसे पहले मैंने हाफ के जी चिकन लिया और चिकन को अच्छे से धोकर साफ़ करके घर में ही मैंने मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया और फिर थोड़ा सा नमक डाला अपने टेस्ट के हिसाब से और हाफ स्पून लहसुन का पेस्ट और half spoon black pepper powder और एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और एक चुटकी अजवाइन और हाफ स्पून ही मैंने चाट मसाला ऐड किया है। और ये प्याज है, इसको कद्दूकस करके इसका सारा पानी निकाल कर ऐड किया है। छोटा सा प्याज था और थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ और एक ग्रीन चिल्ली डाला है। आप अपने हिसाब से मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स है तो ऐड कर ले, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आता है। दो चम्मच के हिसाब से ऐड किया और एक चम्मच मैंने रेड चिली सॉस और थोड़ा सा मेयोनीज़, मेयोनीज़ ज़रूर ऐड करें, कबाब का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत सॉफ्ट और जूसी रहता है, तो इसलिए मेयोनीज़ ज़रूर डालें। और थोड़ा सा नींबू का जूस, इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। बेसिक सी चीज़ें हैं जो हमारे घर में ही मौजूद होते हैं, बस वो सबको डाल के हमें बनाना होता है। ये देखिए बनाने का आप लोग तरीका देख लें अच्छे से और उसके बाद बनाएं और इन्जॉय करें। रमज़ान में ज़रूर ट्राई करें, बहुत tasty lagta hai. ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। जितना अच्छा आप मिक्स करेंगे कबाब आपका उतना ही अच्छा बनेगा। और ये देखिए अच्छे से मिक्स करके ना ये थोड़ा सा गीला गीला आपको दिखेगा, तो इसको थोड़ी देर के लिए हम फ्रीज़ में रख देंगे, आधा घंटा एक घंटा जितना देर आप चाहे रख सकते हैं, लेकिन फ्रीज़ में ज़रूर रखें। थोड़ा देर के लिए मैंने फ्रीज़ में रखा था एक घंटे के लिए। उसके बाद फ्रीज़ से निकाला और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। आप चाहे तो पानी भी लगा सकते हैं, बट ऑयल में क्या होता है ना, ज़्यादा पानी पानी की कबाब हमारा होता नहीं है, तो इसके लिए मैं हमेशा ऑयल ही लगाती हूँ। ये देखिए ऑयल लगाया और गोल गोल कर लिया, बस फटाफट से बनने वाला ये कबाब है। ये देखिए इस तरीके से गोल किया और दोनों हाथों से बस दाब लेना है इस तरीके से रखकर, बहुत अच्छा सा शेप आ जाता है। शेप अगर बिगड़ जाए तो ये देखिए हाथों से इस तरीके से थोड़ा बहुत ठीक कर ले, ऐसे तो बहुत अच्छा गोल आता है, अगर थोड़ा बहुत बिगड़े तो ठीक कर ले। ये देखिए इस तरीके से गोल गोल मैंने कबाब बनाकर रख लिया है। अभी और भी कबाब है बट अभी मैं इतना ही फ्राई करूँगी। और फिर दूसरे साइड मैंने फ्राई पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो गया है तो सारे कबाब के पीसेस मैंने रख दिए हैं, दो से तीन, और कबाब को अब मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। एक से दो मिनट में कबाब का साइड चेंज करना होता है। ये देखिए इस तरीके से मैंने कबाब का साइड चेंज किया है। अब कंटिन्यू कबाब को इस तरीके से उलट पुलट कर सेक लेना है। चार से पाँच मिनट लगता है और फिर कबाब बहुत अच्छे से सेक कर रेडी हो जाता है। ये देखिए कबाब सारे फ्राई हो गए। इस तरीके से मैंने सारे कबाब को फ्राई कर लिया है। ये देखिए बहुत ही आसानी से और बहुत ही झटपट हो जाता है। और ये आप लोग देखें मैंने सारा कबाब निकाल लिया और ये धनिया पुदीना और हरी मिर्च था जिसको मैंने कूट कर उसका रस निकाल लिया और उसमें थोड़ा सा दही डाला। और ये चटनी ना कबाब के साथ बहुत अच्छा लगता है, तो आप लोग ना ये चटनी भी ज़रूर बनाएं। और थोड़ा सा मैंने सॉल्ट डाला और थोड़ा सा चाट मसाला डाले। और ये देखिए चटनी हमारा रेडी हो गया। बस धनिया पुदीना और हरी मिर्च को कूट कर उसका रस ले लेना है, ओके। और दही डाला और ये देखिए बहुत अच्छा सा कबाब रेडी हो गया। कबाब मैं आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बना है, बहुत tasty लगता है। आप लोग बनाएं और इन्जॉय करें, जब भी मन चाहे बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। और इसका नाम मैं आप लोगों को बर्गर बनाकर दिखाती हूँ। बच्चों के लिए आप चाहे ना तो इसको बर्गर में डालकर दे सकते हैं, बहुत ही हैप्पी हैप्पी बच्चे इंजॉय करते हैं। ये देखिए मैंने बर्गर बन ले लिया था और थोड़ा सा बटर लगाकर अंदर की तरफ सेक लिया मैंने। और अब मैं इसमें लगा रही हूँ थोड़ा सा केचप और मेयोनीज़ को मैंने मिक्स कर लिया है, ओके। ये देखें थोड़ा सा लगा लिया अपने हिसाब से, आप कम या ज़्यादा लगा सकते हैं, जितना आप खाएं आपके बच्चे खाएं। और उसके बाद ये जो कबाब था, कबाब डाला, थोड़ा सा खीरा डाला और एक टोमेटो डाला। खीरा टमाटर ज़रूर ऐड करें, चीज़ ऑप्शनल है, है तो ऐड करें वरना ना ऐड करें। और ये देखें बहुत ही प्यारा सा हमारा बर्गर रेडी हो गया, बहुत ही tasty लगता है, बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। तो आप लोग इस कबाब को ज़रूर बनाएं, इंजॉय करें और बच्चों के लिए इस तरीके से बर्गर भी रेडी कर ले। एक बार में दो काम हो जाता है, बहुत ही आसानी से, बच्चे भी खुश और हम भी खुश। तो बनाएं, इंजॉय करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो में जब भी डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिले।
Tata good bye.